अनोखी और हैरान कर देने वाली खबरों की शुरुआत करते हैं यूपी के बांदा से, जहां बीच सड़क पर वकील और एक शख्स आपस में भिड़ गए। सरेआम काफी देर तक दोनों के बीच गुत्थम-गुत्थी होती रही। सड़क पर हुई उस लड़ाई का वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस भिड़ंत की वजह जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। बताया जा रहा है कि एक जगह वकील और ये शख्स एक साथ मौजूद थे। वकील से भिड़ने वाला ये आदमी पराठे खा रहा था। आरोप है कि इसी दौरान पराठे का एक टुकड़ा वकील के कपड़ों पर गिर गया, जिससे वकील आग बबूला हो गया। फिर क्या था, वकील ने जूते बरसाए तो सामने वाले ने भी अपनी बेल्ट उतार ली। काफी देर तक चली लड़ाई के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और दोनों को शांत कराया। पुलिस अब मामले को समझकर जरूरी एक्शन ले रही है। दूसरी अनोखी खबर मध्य प्रदेश से है, जहां छिंदवाड़ा जिले में एक अनोखा मामला सामने आया है। देखिए कैसे एक विधायक SDM की गाड़ी के आगे ही लेट गए। हुआ ये कि विधायक विजय चौरे की SDM को ज्ञापन सौंपने को लेकर तकरार हो गई। इसके बाद विधायक SDM की गाड़ी के आगे लेट गए और उनके समर्थक SDM के विरोध में नारेबाजी करने लगे। बाद में SDM कार से उतरकर बाहर आए और विधायक की बात सुनी, तब जाकर कहीं मामला शांत हुआ। आरोप है कि पंद्रहवें वित्त आयोग को लेकर जिला पंचायत के सीईओ की ओर से कई गड़बड़ियां की गई हैं। इसी के खिलाफ विधायक विजय चौरे और उनके समर्थक प्रदर्शन कर रहे थे और SDM को ज्ञापन सौंपने के लिए उन्हें प्रदर्शन स्थल पर बुलाने की मांग कर रहे थे। लेकिन SDM श्रेयास कुमट अपनी गाड़ी में सवार होकर सीधे निकलने लगे। इस पर विधायक ने SDM को रोकने के लिए ये तरीका अपनाया। तीसरी खबर विदेश से है। जापान की राजकुमारी माको ने हाल ही में शाही परिवार के खिलाफ जाकर अपने बॉयफ्रेंड केई कोमुरो से शादी रचाई। इस शादी को लेकर माको और कोमुरो लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। इस बीच खबर आई कि राजकुमारी माको के पति Komuro New York state bar exam में फेल हो गए हैं। राजकुमारी माको के पति कोमुरो ने इस साल गर्मी की शुरुआत में न्यूयॉर्क स्टेट बार के एग्जाम दिए थे, जिसके result New York state board of law examiners की वेबसाइट पर पोस्ट किए गए हैं। लेकिन सफल उम्मीदवारों में उनका नाम नहीं था। हालांकि फेल होने के बाद कोमुरो ने कहा कि वो पढ़ाई जारी रखेंगे और फरवरी में फिर से एग्जाम देंगे। वहीं पत्नी माको ने कहा कि वो अपने पति की पढ़ाई में सहयोग देती रहेंगी। उनतीस साल की माको जापान के पूर्व सम्राट अकिहितो की पोती हैं।
उन्होंने साल 2017 में अपने दोस्त कोमुरो से सगाई की थी। कोमुरो एक सामान्य परिवार से आते हैं और अमेरिका की एक लॉ कंपनी में काम करते हैं। कोमुरो ने साल 2013 में माको को प्रपोज किया था। पिछले हफ़्ते बाद तमाम विरोधों के बाद कोमुरो और माको की शादी हुई थी। न्यूज़ तक ब्यूरो।